Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार, study iq देख रहे हैं आप और मैं हूं वरुण जौहरी। आज कहानी cricket की, cricket के उस काले धब्बे की जिसके बाद भारत में लोग cricket को शक की नज़र से देखने लगे थे, शक करने लगे थे क्या cricket सही खेला भी जाता है भारत के अंदर या नहीं। IPL Indian Premier League का वो सीज़न जिसमें उस सीज़न की दो टॉप टीमें, जिसमें Mahendra Singh Dhoni की भी टीम शामिल थी, ऐसी दो टीमों को सस्पेंड कर दिया गया। कैसे भारतीय cricket टीम के एक स्टार फास्ट बॉलर, एक स्टार प्लेयर का करियर बर्बाद होता है, कैसे उसके बाद इस पूरे केस के तार बीसीसीआई से जुड़ते हैं, बीसीसीआई के बाद बॉलीवुड से जुड़ते हैं, बॉलीवुड से जाकर वो अंडरवर्ल्ड तक जाते हैं। तो ये पूरा आज आपको बताने वाले हैं इस एपिसोड के अंदर। शुरुआत करते हैं। साल 2012 ये वो साल था जब सट्टेबाजी भारत में बड़े पैमाने पर देखने को मिली। कई दिल्ली और मुंबई में बैठे बड़े सट्टेबाजों ने इसमें बहुत पैसा भी कमाया। और ये जो साल था 2012, इसका जो सीज़न था IPL का, उसमें उस सीज़न के बाद एक स्टिंग ऑपरेशन एक न्यूज़ चैनल ने किया था, जिसमें 5 खिलाड़ी इस पूरे सीज़न के अलग-अलग टीम्स के ये पकड़े गए थे match fixing में। और लेकिन ये जो खिलाड़ी थे ये डोमेस्टिक प्लेयर्स थे, मतलब ये छोटे खिलाड़ी थे, तो उस समय बाद में इनको सस्पेंड भी किया गया, इनका करियर बर्बाद हुआ जो इन्हें एक मौका मिला था। तो लेकिन इसके बाद इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया गया। लेकिन ये वो साल था जब सट्टा जो था वो एक तरह से आम हो गया था भारत में। कई तमाम मैचेस में, IPL में, IPL के बाद भी इंडियन cricket के जो मैचेस होते थे हमारी टीम के, उसमें सट्टा लगता था। और जो सट्टेबाज थे उनके मन से एक तरह से भय पूरा ख़त्म हो चुका था। उन्हें लग रहा था कि इस पर ज़्यादा कुछ होना नहीं है, भारत में जो पुलिस है वो भी इस पर ध्यान नहीं दे रही है और इस तरह के कड़े कानून भी भारत में नहीं है। लेकिन कोई ये नहीं जानता था कि इस सीज़न के बाद जो IPL का 2012 का सीज़न ख़त्म हुआ था, जिसमें ये 5 प्लेयर पकड़े गए थे match fixing में, सट्टेबाजी के पूरे केस में, इसके बाद दिल्ली पुलिस पूरी तरह से अपने नेटवर्क को एक्टिव करके बैठी हुई थी। उसने अपने नेटवर्क्स को एक्टिव कर दिया था और उसकी पूरी पैनी नज़र थी match fixing के ऊपर, इलीगल बैटिंग के ऊपर। तो ये सब चीज़ें उस समय दिल्ली पुलिस ने शुरू कर दी थी। इसकी भनक किसी को भी नहीं थी, किसी भी जो सट्टेबाज थे इन लोगों को भी नहीं पता था। उस समय दिल्ली पुलिस के कमिश्नर हुआ करते थे नीरज कुमार। अब ये जो 2013 आता है इसके बाद, तो साल 2013 आया, इसके साथ IPL भी आया। IPL उस समय अप्रैल में शुरू होना था, करीबन 3 अप्रैल से IPL शुरू होना था। तो फरवरी से ही दिल्ली पुलिस ने अपनी जो नेटवर्क था उसको एक्टिव किया और जो कुछ बुकीज थे जो उनके टारगेट पे थे, सट्टेबाज, उनके नंबर टैप करने शुरू किए, उनके नंबर की टेपिंग शुरू की, उनके पूरी उनके बारे में जानकारियाँ निकाली। तो अब ये फ़ोन टेपिंग यहाँ से शुरू की दिल्ली पुलिस ने IPL 2013 के पहले, करीबन 4 महीने पहले। आप देखिए फरवरी से इन्होंने शुरू कर दिया था, 2 महीने पहले करीबन। अब 2 महीने लगातार ये यहाँ पे फ़ोन टेपिंग चली रही थी।
IPL शुरू होता है, उसके बाद में दिल्ली के लोधी रोड पुलिस स्टेशन की स्पेशल सेल को, दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल को अपने नेटवर्क से एक खुफिया जानकारी मिलती है कि इस बार के IPL में जो 2013 का IPL है उसमें अंडरवर्ल्ड के लोग कई बड़े खिलाड़ियों के साथ मिलकर match fixing कर रहे हैं। दिल्ली पुलिस क्योंकि कॉल टेप लगातार कर ही रही थी तो उनको भी उस कॉल टेप के दौरान सुनने में कई बार ऐसा मिलता था, कुछ ऐसे कीवर्ड्स थे, ऐसे कोड वर्ड्स हुआ करते थे कि रिस्ट बैंड, रिस्ट बैंड को ठीक करो और पैंट में टॉबल लगा लो, तो इस तरह की चीज़ें उनको भी सुनने को मिलती थी, लेकिन नाम कोई भी ऐसा बड़ा सामने नहीं आ रहा था। तो ये मई का महीना यहाँ पे आ चुका था, देश में IPL लगातार चल रहा है, दिल्ली पुलिस अपने काम में लगी है। अब यहाँ पे भारत में ही मुंबई में जो महाराष्ट्र के एटीएस के उस समय एडी, डीजीपी हुआ करते थे राकेश मारिया, उनके पास उनके एक सोर्स का कॉल आता है। यहाँ दिल्ली पुलिस दिल्ली में अपना काम कर रही है, पूरा फ़ोन टेपिंग लगातार चल रही है, वहाँ पे महाराष्ट्र में भी एडीजी जो डीजीपी थे राकेश मारिया, उनके पास कॉल आता है और ये उनके एक सोर्स का कॉल था। उसने बताया कि एक नंबर है जिससे लगातार दिन में कई बार पाकिस्तान कॉल की जाती है। राकेश मारिया को वो नंबर मिला, उन्होंने अपनी एक टीम को वो नंबर मॉनिटर करने के लिए दिया और जब इस नंबर को मॉनिटर किया गया तो ये नंबर निकलता है IPL के उसी सीज़न के एक पाकिस्तानी अंपायर असद रऊफ का। अब असद रऊफ का जब ये नंबर निकला, राकेश मारिया ने इसको अपने पूरी एक टीम को इस नंबर को मॉनिटर करने के ऊपर लगा दिया। लगातार ये लोग यहाँ से इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने लगे और इसी के बाद उधर दिल्ली पुलिस क्योंकि लगातार फ़ोन टैपिंग जो कर रही थी दो महीने से, तो दो महीने की फ़ोन टैपिंग के बाद दिल्ली पुलिस के सामने ऐसा खुलासा होने वाला था, उसको ऐसा कुछ सुनने को मिला जो पूरे देश में, देश भर के लोगों के मन से क्रिकेट के ऊपर से उनका भरोसा उठवाने वाला था। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के एक ऑफिसर ने जो ये पूरी फ़ोन टैप रिकॉर्डिंग सुन रहा था, तो उसको वहाँ पे 5 मई और 9 मई के जो मैच थे IPL के, उनकी बातचीत सुनाई दी। तो वो बातचीत जो थी वो इस तरह से थी कि भाई सिग्नल क्या देगा, ऐसा कोई काम नहीं करेगा जो अनयूजुअल हो, अपने दूसरे ओवर में टॉवल लगाएगा और इंडिकेशन देगा कि ओवर ये हमारे अकॉर्डिंग है, और उसके पहले कुछ टाइम भी देगा जिससे वो अपना जो बैटिंग का काम है वो करने के लिए। फिर दूसरी एक कॉल जो कॉल रिकॉर्डिंग थी उसके अंदर था कि पहले ओवर में कॉन्फिडेंट रहना, दूसरे में अपने हिसाब से करना, इंडिकेशन टी शर्ट को दो बार ऊपर उठाना, ऊपर देखना और फिर ओवर डालना। तो और, और एक ऐसा ऐसा भी कॉल टेप था जिसमें ये था कि जो बुकी और प्लेयर के बीच की बातचीत थी, जिसमें प्लेयर एक मैच में इशारा करना भूल गया बुकी को, तो उसके बाद बुकी उससे पैसे मांग रहा है। तो ये पूरे कॉल टेप जब इनके सामने आते हैं पाँच और नौ मई के मैच के पहले, तो दिल्ली पुलिस के ऑफिसर इन दोनों मैचेस को बहुत बारीकी से देखते हैं।
यहाँ पे उन्हें एक चीज़ कॉमन समझ में आती है कि इन दोनों मैच में IPL की Rajasthan Royals खेल रही थी, राजस्थान रॉयल्स की टीम के मैच थे और इसी के बाद 15 मई को भी राजस्थान रॉयल्स का मुंबई के मुंबई इंडियंस के साथ में मुंबई में मैच था, वानखेड़े स्टेडियम में। तो ये उसके लिए भी लगातार इन सट्टेबाजों के जो कॉल टेपिंग थी उसको लगातार सुन रहे थे। यहाँ पे इन मैचेस को जब बहुत बारीकी से देखा दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के ऑफिसर्स ने, तो उनके सामने सारा खेल क्लियर हो चुका था। 5 मई 2013 को जो मैच था पुणे और राजस्थान के बीच, Rajasthan Royals और पुणे के बीच में, उसमें राजस्थान रॉयल्स के ऑफ स्पिनर अजीत चंडीला ने अपने दूसरे ओवर में 14 रन दिए, लेकिन वो इशारा करना भूल गए थे जो बुकीज थे उनको। उसके बाद 9 मई का जो मैच था उसमें अजीत चंडीला ने अपनी टी शर्ट को दो बार ऊपर उठाया, उसके बाद में ओवर डाला, उसमें 14 रन दिए। फिर 15 मई को जो Rajasthan Royals और मुंबई इंडियंस का मैच था उसमें Rajasthan Royals के ही slow left arm bowler Ankit Chauhan, तो अंकित चौहान ने भी अपने स्पेल के दूसरे ओवर में 14 रन दिए। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने देखी, लेकिन इसके बाद जो नाम सामने आया दिल्ली पुलिस के, जो उनको पूरे अपने फ़ोन टेपिंग के ज़रिए उसमें वीडियोस में देखने का देखा उन्होंने, वो नाम जानने के बाद दिल्ली पुलिस के खुद के ऑफिसर्स शॉक्ड हो गए थे, वो सकते में आ गए थे। ये नाम था भारतीय क्रिकेट टीम के top fast bowler S Sreesanth का। अब Sreesanth का नाम इसमें सामने आया और जो प्रूफ पुलिस को मिले वो ये थे कि 9 मई को जो Rajasthan Royals और पंजाब का मैच था उसमें Sreesanth ने अपने दूसरे ओवर में अपने पैंट में टॉवल लगाई और उसके बाद में वार्म अप किया, जो वो थोड़ा टाइम देना चाहते थे बुकीज़ को अपनी बेट लगाने के लिए। तो अपने दूसरे ओवर में उन्होंने पैंट में टॉवल लगाई, उसके बाद में वार्म अप किया, एक्सरसाइज की, टाइम दिया और उसके बाद में जो ओवर डाला उसमें उन्होंने 13 रन दिए थे। तो अब ये वही उसी तरह से हो रहा था जिस तरह से फ़ोन पर जो बुकीज़ के साथ में बातचीत हुई थी, और ये पूरी चीज़ें दिल्ली पुलिस सुन चुकी थी। दिल्ली पुलिस ने ये भी देखा इसमें कि अपने पहले ओवर में Sreesanth ने कोई पैंट में टॉवल नहीं लगाया हुआ था, लेकिन दूसरे ओवर में आते ही अपने उन्होंने स्पेल के टॉवल लगाया और उस तरह से पूरी चीज़ें की जिस तरह बुकी के साथ बात बातचीत हुई थी। तो ये सब देखते ही 15 मई को जो ये मैच था Rajasthan Royals और मुंबई इंडियंस के बीच में, इसके ख़त्म होते ही दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की टीम अपने दो ऑफिसर्स के साथ में, जिनमें एक एसीपी भी शामिल थे उस समय दिल्ली के, तो उनके साथ में ये दिल्ली से मुंबई पहुंचती है। Sreesanth को क्योंकि ये जो 15 मई का मैच था राजस्थान और मुंबई का, इसमें खिलाया नहीं गया था, क्योंकि ऐसा बताया जाता है कि जो उस समय के कप्तान थे Rajasthan Royals के राहुल द्रविड़, तो उन्हें ये थोड़ा सा आभास हो गया था, उन्हें ऐसा लग गया था कि Sreesanth ने शायद ऐसा कुछ कर दिया जो उसे कभी करना नहीं चाहिए था, तो इसलिए Sreesanth को उस मैच में खिलाया भी नहीं गया था।
तो 15 मई की देर रात जब दिल्ली पुलिस की टीम मुंबई पहुंचती है, ये यहाँ से इन तीनों प्लेयर्स की, Sreesanth, अजीत चंडीला, अंकित चौहान की लोकेशन ट्रैक करते हैं, इन तक पहुंचते हैं और ये पता चलता है कि Sreesanth उस दिन अपने एक दोस्त के साथ में मुंबई के एक होटल, होटल इंटरकॉन्टिनेंटल में था। तो होटल इंटरकॉन्टिनेंटल में एक कमरे में Sreesanth था अपने दोस्त जीजू जनार्दन के साथ। अब ये जीजू जनार्दन वही शख्स है जो पहले भी सट्टेबाजी में जिसका नाम इन्वॉल्व हो चुका है, जो पहले भी आ चुका है। पुलिस जब वहां पे पहुंची, दिल्ली पुलिस, तब उसने ये देखा कि उस कमरे में Sreesanth, जीजू जनार्दन और दो लड़कियां भी थी। तो ये सब चीज़ें वहां पे हुई। उसके बाद Sreesanth को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार किया। यहाँ से दिल्ली पुलिस पहुंचती है मुंबई के नरीमन पॉइंट में स्थित एक होटल ट्राइडेंट में। तो होटल ट्राइडेंट वही जहाँ पे Rajasthan Royals की उस समय पूरी टीम रुकी हुई थी, क्योंकि उसी दिन मैच था राजस्थान और मुंबई का। तो ये पूरी टीम जहाँ पे रुकी थी वहाँ पे दिल्ली पुलिस पहुंची होटल ट्राइडेंट, और वहाँ से इन्होंने अजीत चंडीला और अंकित चौहान को इनके रूम से गिरफ्तार किया। ये उसी रात की बात है जब दिल्ली पुलिस ने, स्पेशल सेल ने करीबन चौदह अपने जो सट्टेबाज थे उनको पकड़ा था। पूरे दिल्ली में और मुंबई में करीबन चौदह सट्टेबाजों को पकड़ा, और ये पूरी वही उस मेहनत का नतीजा था जिसका वो लगातार पिछले दो महीने से फ़ोन टैपिंग कर रहे थे। मुंबई के होटल ट्राइडेंट में ये जो दिल्ली पुलिस की टीम थी स्पेशल सेल की, ये मौजूद थी। इन तीनों प्लेयर्स को अरेस्ट भी कर चुकी थी। इसके बाद करीबन सुबह के पाँच बज चुके थे। पाँच बजे ये अपने होटल के उसी के कमरे से Rajasthan Royals के जो ओनर थे ये रघु अय्यर, इनको नीचे बुलाते हैं। रघु अय्यर को नीचे बुलाया गया, उसको पूरे, उनको पूरे जो सबूत थे वो दिखाए दिल्ली पुलिस ने। और इसी के बाद रघु अय्यर ने ये बात राहुल द्रविड़ को बताई, जो उस समय Rajasthan Royals के कप्तान थे और जो कोच थे इस टीम के पैडी अप्टन, उनको ये बात बताई गई। बाद में रघु अय्यर ने फ़ोन किया IPL के सीईओ सुंदर रमन को और जो बाकी Rajasthan Royals के ओनर्स थे जैसे शिल्पा शेट्टी, राज कुंद्रा, इन तक भी ये बात पहुंचाई गई। और इन लोगों ने डिसीजन लिया कि एक जल्दी से जल्दी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये बात बताई जानी चाहिए, जिससे जो टी, यहाँ टीम है उसकी इमेज पर ज़्यादा बात ना आए। तो ये सब चीज़ें जैसे ही सोलह मई की सुबह पूरे देश भर में बताई गई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, ये आग की तरह पूरी मीडिया में बात फैल चुकी थी। पूरे जो लोग थे देश के, जो cricket प्रेमी थे, वो सकते में थे। Sreesanth का नाम सामने आ चुका था। Sreesanth की इमेज वो थी इसके पहले कि जिसने 2007 में भारत को वर्ल्ड कप जिताया था, क्योंकि लास्ट का अगर मिसबा का वो जो पुल शॉट था, अगर वो उसको कैच नहीं करता तो शायद भारत वो मैच कभी जीतता नहीं। तो वर्ल्ड कप जिताने वाले एक ऐसे फास्ट बॉलर की इमेज आज इस तरह से एक बैटिंग के केस में, spot fixing के केस में सामने आई थी। तो लोग बहुत ज़्यादा निराश थे इससे।
अब क्योंकि ये जो पूरा केस था ये साल 2000 के बाद, साल 2000 के पहले एक बार जब ये हुआ था, जब cricket के ऊपर दाग लगा था, लेकिन उस समय ये था कि तब साउथ अफ्रीकन जो प्लेयर्स थे उनका नाम सामने था, जैसे हैंसी क्रॉन्स, हर्शल गिब्स, तो ये लोग उस समय के match fixing में शामिल थे, जिसमें अजय जडेजा और मनोज प्रभाकर, भारत के ये लोग, ये जो क्रिकेटर्स थे वो भी फंसे थे। लेकिन ये पूरा का पूरा साउथ अफ्रीकन प्लेयर्स का किया हुआ match fixing थी। पर इस बार ये पहली बार हो रहा था साल 2000 के बाद कि जब भारत के अंदर ही भारत के ही प्लेयर्स बैटिंग में शामिल थे, match fixing में, spot fixing में शामिल थे। तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा एक मुद्दा बन चुका था, एक बहुत बड़ा केस बन चुका था और लोगों ने तो, कई लोग ऐसे थे जिन्होंने पहली बार spot fixing नाम का कोई शब्द सुना था भारत के अंदर। तो खैर ये तीनों प्लेयर्स को दिल्ली पुलिस ने अरेस्ट किया और इसी के साथ सेम डे 16 मई को ही 2013 बीसीसीआई ने इन तीनों को सस्पेंड कर दिया। इधर बीसीसीआई ने इनको सस्पेंड किया और यहाँ अब हुआ क्या कि दिल्ली पुलिस अपना पूरा ये काम करके इन तीनों को लेकर दिल्ली आ गई, उनसे इंटरोगेशन करने लगी। अब यहाँ होता क्या है कि महाराष्ट्र के उस समय के जो गृह मंत्री थे RR पाटिल, तो RR पाटिल को जब ये सुबह 16 मई को ही पता चला था प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कि इस इस तरह से दिल्ली पुलिस की एक टीम आई है मुंबई में, उसने पूरा एक्शन किया है, यहाँ पे आके गिरफ्तार करके इतना बड़ी कार्रवाई करके ले गई है इन प्लेयर्स को। तो RR पाटिल ने उस वक्त के मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच के जो ज्वाइंट कमिश्नर हुआ करते थे हिमांशु रॉय, उन्हें और जो एटीएस के डीजीपी थे राकेश मारिया, उन्हें सह्याद्री गेस्ट हाउस में बुलाया मुंबई में एक मीटिंग के लिए। RR पाटिल ने इनसे पूछा कि इतना बड़ा ऑपरेशन जब दिल्ली की पुलिस आके यहाँ पे आके करके गई है महाराष्ट्र में, मुंबई के अंदर गिरफ्तार करके ले गई Sreesanth को, इतने बड़े स्टार प्लेयर को, इतना बड़ा केस है, तो हमारे पास इसका कोई इंटेल क्यों नहीं था, हमारे पास इसकी कोई इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं थी जब ये सब मुंबई में ही हो रहा था यहाँ पे। तो यहाँ से हिमांशु रॉय के पास में उसका कोई जवाब ज़्यादा था नहीं, लेकिन राकेश मारिया ने RR पाटिल से कहा कि हमारे पास में एक इसका हिंट है, हमारी एक टीम है जो एक हफ्ते से आईपीएल का जो पाकिस्तानी अंपायर है असद रऊफ, उसकी कॉल टेप्स कर रही है, उसकी कॉल को ट्रेस कर रही है और लगातार हमें वहाँ से कुछ अच्छे सबूत मिल सकते हैं। ये सुनते ही RR पाटिल को थोड़ी सी उन्होंने राहत की सांस ली और उसके बाद में उन्होंने ये जो टेप्स थे इसको राकेश मारिया से कहा कि ये आप क्राइम ब्रांच को दे दीजिए, क्राइम ब्रांच इसकी आगे इन्वेस्टिगेशन करेगा। ये जो टेप रिकॉर्डिंग्स थी इसकी और जो पूरा मॉनिटर कर रहे थे इसके असद रऊफ के पूरे नंबर को पाकिस्तानी अंपायर के राकेश मारिया, ये पूरा मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच को दिया जाता है। उसके बाद मुंबई पुलिस भी इस केस में अब लग चुकी थी काम करने के लिए।
अब ये मामला जो था ये सिर्फ इन तीन खिलाड़ियों की गिरफ्तारी तक सीमित नहीं था, ये अभी देश को और खेल जगत को इतने बड़े झटके देने वाला था कि इसमें कई बड़े नाम सामने आने को थे। अभी मुंबई पुलिस ने जब असद रऊफ की जो कॉल रिकॉर्डिंग थी उसे सुना, उसको पूरा उसको मॉनिटर किया, तो वहाँ पे एक नाम सामने निकल कर आता है उन कॉल रिकॉर्डिंग्स में, जिसमें असद रऊफ की बातचीत जिस शख्स से हो रही थी वो शख्स था रुस्तम हिंद दारा सिंह का लड़का विंदु दारा सिंह, बिग बॉस का विनर, एक एक्टर। विंदु दारा सिंह का यहाँ से नाम आता है, जिसमें असद रऊफ उसको उस पूरी कॉल रिकॉर्डिंग में ये बता रहा है, लगातार मैच की जानकारी दे रहा है, जिसके बाद वो आगे उसकी इलीगल बैटिंग कर रहा है। तो ये चीज़ें सामने आती हैं। ये देखते ही अब मुंबई पुलिस के पास एक बहुत बड़ा, क्योंकि यहाँ पे पॉइंट मिल गया, तो क्राइम ब्रांच की टीम इन खिलाड़ियों के गिरफ्तारी के 16 मई के सिर्फ 4 दिन बाद ही 21 मई को विंदु दारा सिंह को गिरफ्तार कर लेती है। लेकिन अब यहाँ से जब ये लोग देखते हैं कि ये पाकिस्तानी जो अंपायर है जिसका कॉल मॉनिटर हो रहा है इसको भी गिरफ्तार करना था, तो वो जब उसको पकड़ने के लिए गए तो पता चलता है कि ये जो अंपायर था पाकिस्तानी, ये Sreesanth की गिरफ्तारी के बाद ही पाकिस्तान भाग चुका था। तो ये मुंबई क्राइम ब्रांच के हाथ में नहीं आया। लेकिन अब मुंबई पुलिस ने बिंदु से पूछताछ चालू की, उसके कॉल रिकॉर्ड्स लगातार मॉनिटर किए गए, देखा गया, तो इसमें से एक बहुत बड़ा खुलासा एक और सामने हुआ। और ये खुलासा ऐसा था कि जो पूरी तरह से फिर से जो खेल जगत है उसको हिला के रखने वाला था। विंदु दारा सिंह की बातचीत बुकीज के साथ में तो थी, सट्टेबाजों के साथ में तो थी, लेकिन उसकी बातचीत सामने आई बीसीसीआई के उस समय के जो चेयरमैन थे एन श्रीनिवासन, उनके दामाद और CSK एक टॉप टीम थी IPL की, Chennai Super Kings, उसके टीम प्रिंसिपल गुरुनाथ मयप्पन के साथ। गुरुनाथ मयप्पन के साथ करीबन कुछ ही दिनों में 30 बार बातचीत हुई थी उन कॉल रिकॉर्ड्स के अकॉर्डिंग विंदु दारा सिंह की। अब जब यहाँ से इतनी बड़ी टीम के इतने बड़े टीम प्रिंसिपल का नाम सामने आता है, तो Rajasthan Royals के साथ साथ IPL की एक और बड़ी टीम CSK, जो कि जिसके कप्तान Mahendra Singh Dhoni थे, तो इस टीम का नाम सामने आया और लोग अब ये समझ नहीं पा रहे थे कि ये आखिर cricket भारत में फेयरली खेला भी जा रहा है कि नहीं, क्या हम बिना कुछ जाने सोचे समझे इस खेल को इस खेल को देखते हैं, क्या हम पूरी तरह से इसको सोचते हैं कि इसकी क्रेडिबिलिटी बहुत है, ये पूरी तरह से फेयर है, इसमें कोई चीटिंग नहीं हो सकती। लेकिन जब इतनी बड़ी बड़ी टीमों के नाम सामने आए तो इनकी इमेज पे बहुत फ़र्क पड़ा। और इसके बाद ये जो लोग थे उनका भरोसा भी cricket से उठने लगा। इधर CSK के टीम प्रिंसिपल मयप्पन का नाम सामने आया और इसी के बाद मुंबई पुलिस की एक टीम चेन्नई के लिए रवाना होती है मयप्पन को गिरफ्तार करने के लिए। क्राइम ब्रांच की टीम जब वहाँ पे पहुंची चेन्नई, तो वहाँ पे इसके घर पे, मयप्पन के घर पे उनको मिला नहीं। उन्होंने कई बहुत घंटे तक वहाँ पे वेट किया, लेकिन तब भी वहाँ पे जब नहीं मिला तो वापस वहाँ से निकली वो टीम। और उसके बाद मुंबई पुलिस ने ऐलान किया कि अगर मयप्पन अगले दिन मुंबई नहीं पहुँचता है और पुलिस के साथ में, आ, सामने हाजिर नहीं होता है तो उसे भगोड़ा घोषित किया जाएगा। मयप्पन इस समय तमिलनाडु के कोडैकनाल में अपने जो ससुर थे, उसके जो ससुर थे बीसीसीआई के चेयरमैन एन श्रीनिवासन, उनके साथ में था। तो अब जब ये घोषणा मुंबई पुलिस ने की, इसके बाद में ये वहाँ से कोडैकनाल से मुंबई के लिए रवाना हुआ और 24 मई की सुबह सुबह जब ये लैंड हुए एयरपोर्ट पर मुंबई के, वहीं से मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच ने इसको, मयप्पन को गिरफ्तार किया था। अब पूछताछ इससे की गई और पूछताछ के बाद मुंबई पुलिस ने यह बताया कि मयप्पन जो है वो 2011 से ही IPL में हैवी बैट, बैट, बैटिंग कर रहा है। मतलब ये बहुत बड़े लेवल पे बैटिंग करता था, सट्टेबाजी करता था। करीबन 10 लाख से लेकर 1 करोड़ तक की बेट्स इसने IPL पे लगाई हुई थी 2011 से लेकर ये 2013 तक, 2 साल के बीच में। तो ये चीज़ें जब सामने आई, ये मीडिया में गई चीज़ें, इसके बाद IPL की क्रेडिबिलिटी के ऊपर पूरी तरह सवाल उठने लगे थे कि एक टीम जिसके इतने बड़े मैनेजमेंट का एक सदस्य जो खुद ही बैटिंग में इतनी पूरी तरह से इंडल्ज्ड है, जो इसमें पूरी तरह से घुसा हुआ है, इतनी बड़ी बैटिंग कर रहा है, तो ये कैसे आप बता सकते हैं कि ये जो मैचेस होते हैं ये फेयर होते हैं। तो इस तरह के सवाल लगातार डिबेट्स में पूछे जाने लगे। न्यूज़ चैनल में उस समय यही सब चल रहा था, सारा दिन डिबेट्स में यही चलता था। अब जब CSK पर सवाल उठने लगे तो जो टीम के ओनर्स थे CSK के, उन्होंने मयप्पन को डिसोन कर दिया। मतलब उन्होंने कहा कि नहीं, ये हमारी टीम में इस तरह से ये टीम प्रिंसिपल था ही नहीं, ये तो मैनेजमेंट में सिर्फ एक सदस्य, सदस्य था, ये सिर्फ एक मेंबर है हमारे मैनेजमेंट का। तो ये चीज़ें उन्होंने बताई यहाँ से। उसके बाद एक फ़ोटो भी वायरल हुआ ट्विटर का, जो मयप्पन था, गुरुनाथ मयप्पन, उसके ट्विटर अकाउंट का, जिसमें पहले लिखा हुआ था टीम प्रिंसिपल ऑफ CSK, उसके बाद में जब ये पकड़ा गया तो उसके बीच में ये पूरी चीज़ वहाँ से हटा दी गई थी। तो ये सारी चीज़ें ये हुआ। अब इसी के साथ में मुंबई, मुंबई पुलिस यहाँ पे बिंदु दारा सिंह के साथ में पूछताछ कर रही थी। तो इस पूछताछ में उसने बताया बिंदु ने कि जो उसको बुकी के जो नंबर्स थे उसके पास, जो सट्टेबाजों के जो नंबर थे, तो उसने कहा कि बुकी के जो नंबर थे वो उसे असद रऊफ ने, जो पाकिस्तानी अंपायर जो भाग गया पाकिस्तान, उसने दिए हुए थे। अब जब इन बुकी के नंबर्स को पकड़ा, जब इन नंबर्स को मॉनिटर किया, तो इनके लिंक्स पाकिस्तान में बैठे बुकीज के साथ में मिलते।
बिंदु दारा सिंह के पास से जो बुकीज के नंबर मिले, उन बुकी के लिंक थे पाकिस्तान में बैठे हुए बुकी से। यहाँ से ये जो पूरा एंगल बना तो मुंबई पुलिस को ये सामने आता है कि ये जो पूरा केस है spot fixing का, इसमें अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम और छोटा शकील शामिल है, उनका इन्वॉल्वमेंट है। ये चीज़ें मीडिया में बताई गई। अब मीडिया में जब ये चीज़ पूरी तरह से आ गई कि अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम का इसमें पूरा इन्वॉल्वमेंट दिखाया जा रहा है, इतना बड़ा केस है वैसे ही बन चुका था भारत में, पहली बार इस तरह का कुछ हो रहा था जिसमें cricket के ऊपर इतना बड़ा काला धब्बा लगा था। तो टाइम्स ऑफ इंडिया के एक रिपोर्टर ने उस समय दाऊद इब्राहिम को वहाँ पे उसका जो छोटा शकील है, डी कंपनी का एक तरह से उसको मैनेजर कहा जाता है, तो छोटा शकील के पास में फ़ोन किया, हाँ, मैसेज डाला उसको, और वहाँ से इस तरह की जल्दी थी दाऊद इब्राहिम को भी अपना नाम इस पूरे मैटर में से हटवाने की कि वहाँ से छोटा शकील ने उसको रिपोर्टर को कॉल किया। इसने पूछा यहाँ से कि ये आप लोगों का इन्वॉल्वमेंट इसमें बताया जा रहा है, तो छोटा शकील का कहना ये था कि भाई को हराम का पैसा नहीं चाहिए, ये जो सट्टेबाजी से हराम का पैसा आता है ये हम नहीं कमाते हैं और ये सब चीज़ें हमने बहुत पहले छोड़ चुकी, छोड़ चुके हैं हम लोग, और अब हम सिर्फ रियल एस्टेट का काम करते हैं। तो आप ये देखिए, ये केस इतना ज़्यादा बड़ा बन चुका था कि यहाँ पे अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम भी खुद इसमें से अपना इन्वॉल्वमेंट इसमें दिखाना नहीं चाहता था। तो ये सब चीज़ें सामने आई। इसके बाद ये भी चीज़ें हुई कि देश की दो सबसे बड़ी पुलिस फोर्स, एक तरह से दिल्ली पुलिस, मुंबई पुलिस, दोनों ही इस पर काम कर रहे थे। दोनों के इस बीच में मतभेद भी कई सारे सामने आए, खबरों में आए। मतभेद इस तरह के थे कि दिल्ली पुलिस क्योंकि मुंबई में जाकर, महाराष्ट्र के अंदर जाकर मुंबई में Sreesanth को गिरफ्तार करके लाई थी, उससे इंटरोगेशन कर रही थी, तो मुंबई पुलिस के पास इस समय क्योंकि कोई मेन अक्यूज इसमें Sreesanth को बताया जा रहा था, एक बड़ा नाम वही था, तो इस बीट को मुंबई पुलिस भी छोड़ना नहीं चाहती थी। तो मुंबई पुलिस ने क्या किया था उस समय कि जब दिल्ली पुलिस Sreesanth को ले गई तो मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच की टीम ने Sreesanth का जो टीम होटल था, होटल ट्राइडेंट, वहाँ पे उसके रूम में जाके रेड की थी। और उस रूम में रेड करके उसको वहाँ से कई तमाम ऐसी चीज़ें मिली थी, जैसे एक डायरी थी जिसमें कई सारी लड़कियों के फ़ोटोज़ थे जो एक कास्टिंग डायरेक्टर ने भिजवाए हुए थे। इस तरह की चीज़ें मिली। कुछ ऐसा मिला कि कुछ इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स मिले वहाँ से, कुछ तमाम आपत्तिजनक चीज़ें मिली हुई थी। तो ये सब चीज़ें मुंबई पुलिस ने वहाँ से कलेक्ट कर ली थी। फिर आगे खबरों में ये भी बताया गया कि दोनों जो पुलिस फोर्सेज हैं, मुंबई क्राइम ब्रांच और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल, ये दोनों एक दूसरे की इन्वेस्टिगेशन में दखल दे रहे हैं। बाद में फिर इस पे नीरज कुमार जो दिल्ली पुलिस के उस समय कमिश्नर हुआ करते थे, उन्होंने ये बताया कि दोनों पुलिस फोर्सेस की इस तरह की कोई लड़ाई नहीं है। दिल्ली पुलिस जो है वो spot fixing पर काम कर रही है और मुंबई पुलिस इलीगल बैटिंग के ऊपर काम कर रही है। तो दोनों का जो एक ग्राउंड है वो अलग-अलग है, तो दोनों का एक दूसरे काम में दखल नहीं दे रहे हैं।
खैर, यहाँ से Sreesanth, अजीत चंडीला और अंकित चौहान के दिल्ली पुलिस वॉइस सैंपल्स लेती है, हैंड राइटिंग सैंपल्स लेती है, और यहाँ से इनके खिलाफ कई सारे सबूत दिल्ली पुलिस ने इकट्ठे कर लिए थे इस समय तक। मुंबई पुलिस भी लगातार Sreesanth के खिलाफ सबूत इकट्ठे करने में लगी हुई थी। इन प्लेयर्स पर मुंबई में मकोका लगा था, Maharashtra control of organised crime act, MCOCA, तो ये लगाया गया था मुंबई में, महाराष्ट्र में इन तीनों खिलाड़ियों के ऊपर। अब यहाँ से जो सबूत इकट्ठे हुए थे उसमें दिल्ली पुलिस ने ये बताया कि Sreesanth ने मुंबई के एक स्टोर से, एक डिज़ाइनर स्टोर से एक बार में जाके एक दिन में ही एक लाख पंचानवे हजार की शॉपिंग की थी, कपड़े लिए थे उसने वहां से। उसके बाद ये भी बताया गया कि उसी दिन उसने अपनी एक गर्लफ्रेंड के लिए, जिसको जैसे बताते हैं साक्षी झाला नाम की एक गर्लफ्रेंड थी उसकी जयपुर की, तो उसके लिए उस समय का जो एकदम लेटेस्ट फ़ोन था ब्लैकबेरी Z10, करीबन उस समय तैंतालीस हज़ार रुपये का ये फ़ोन हुआ करता 2013 में, और जस्ट लॉन्च ही हुआ था, तो ये भी लिया था, वो भी कैश में। तो ये सारी चीज़ें बताई गई और पुलिस ने बताया कि ये पूरा का पूरा पैसा spot fixing का पैसा था जिससे Sreesanth ने ये सब चीज़ें ली हैं। इसके बाद Sreesanth की गर्लफ्रेंड को भी उस पर पूछताछ के लिए बुलाया गया था। लेकिन इसी बीच पुलिस की एक टीम बेंगलोर जाती है और बेंगलोर जाके वो वहाँ पे अपनी इन्वेस्टिगेशन करना शुरू करती है। तो Sreesanth का वहाँ से एक कंपनी Sreesanth के नाम पर रजिस्टर मिलती है और वो कंपनी थी S thirty six sports and entertainment private limited. अब ये कंपनी जो थी ना, इसके मेमोरेंडम में उसके जो मेन ऑब्जेक्टिव्स थे उसमें कई ऐसी चीज़ें मिली जिसके बाद Sreesanth का जो बैटिंग के प्रति उसका रुझान था वो सामने आया। इस कंपनी के जो रजिस्ट्रार में जमा था इसका मेमोरेंडम, वहां पे उसके मेन ऑब्जेक्टिव्स में लिखा हुआ था कि कोचिंग सेंटर्स इन फ्यूचर, जो फ्यूचर प्लान्स थे उसमें coaching centres, gymnasium, fitness centre और बैटिंग हाउसेस। अब जब यहां से बैटिंग हाउसेस सामने आया तो उस समय ये चीज़ खबरों में आई कि Sreesanth के फ्यूचर प्लान्स इस तरह के थे कि उसका इंटरेस्ट ही था इसमें, सट्टेबाजी में, बैटिंग में। यहाँ से Sreesanth के वो जो बैंगलोर में, कर्नाटका में जो उसके कोच हुआ करते थे पी शिव कुमार, उन्होंने उसकी साइड लेते हुए ये बताया कि ये तो रिटायरमेंट के बाद के प्लान्स हैं और सिर्फ इंडिया के अंदर लीगल नहीं है जो सट्टेबाजी है, जो बैटिंग है, बाहर देशों में तो लीगल है, तो बाहर बाहर जाके उसका इस तरह का प्लान था आगे का, इसलिए उसमें लिखा हुआ है। ये जो कंपनी थी इसमें Sreesanth का भी 74% का स्टेक था और 24% पी शिव कुमार का, ये जो उसके कोच थे उनका स्टेक था। तो ये दोनों ही इस कंपनी के मालिक थे। अब तमाम ये चीज़ें मीडिया में उछलती हैं कि एक स्टार प्लेयर हमारे भारत का एक इतना फास्ट बॉलर, उसका इस तरह के फ्यूचर प्लान्स थे कि वो बैटिंग करना चाहता था, उसके बैटिंग हाउस खोलना चाहता था। तो साथ ही अब हुआ ये कि 9 मई को जो मैच था उसमें चंडीगढ़ में मैच था ये तो IPL का, तो उसमें जो होटल था जहाँ पे ये पूरी Rajasthan Royals की टीम रुकी हुई थी, तो पुलिस को वहाँ पे उस होटल से चंडीगढ़ के सीसीटीवी फुटेज मिलती है। अब ये सीसीटीवी फुटेज थी जिसमें Sreesanth और अंकित चौहान, इन दोनों को जीजू जनार्दन जो बुकी था उसके साथ में देखा गया। ये रात के करीब 12-1 बजे वहां पे बैठे हुए हैं, उसके बाद में वहां घूम रहे हैं, इनके साथ में दो लड़कियां भी उसमें दिखी उस सीसीटीवी फुटेज में। और ये बताया गया कि रात को वहां पे तमाम देर तक, करीबन एक रात पहले ये लोग मैच जीते हुए थे, तो इन्हें कम से कम रेस्ट करना चाहिए, सोना चाहिए, लेकिन ये रात में वहां पे कुछ उस होटल के कॉरिडोर में परेशान से घूमते हुए दिखे हैं करीबन सुबह 5 बजे तक। तो ये भी चीज़ सामने एक सबूत था दिल्ली पुलिस के सामने। ये पूरा जब चल रहा था तो Sreesanth के पिता जो हैं शांता कुमारन नायर, उन्होंने एक बहुत बड़ा आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि ये जो मेरा बेटा है इसको फंसाया जा रहा है बहुत बड़ी एक कॉन्स्पिरेसी में, और इसको फंसा रहे हैं भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान Mahendra Singh Dhoni और हरभजन सिंह। इस तरह का उन्होंने बयान दिया था मीडिया के सामने, बाद में वो इससे मुकर भी गए। लेकिन ये पूरे जो आरोप थे, जो इन सबूतों से पूरे पुख्ता हो चुके थे, जिस तरह के आरोप लगे हुए थे इन तीनों खिलाड़ियों पे, तो साथ में ये भी बात अब यहाँ से पता चल गई थी कि अजीत चंडीला और Sreesanth को करीबन बुकीज से 40 लाख रुपए मिले हुए थे। 40-40 लाख रुपए दोनों को मिले हुए थे बुकीज से। और चंडीला ने ही जो एक और प्लेयर था जो ऑफ स्पिनर था, स्लो लेफ्ट आर्म था, अंकित चौहान Rajasthan Royals का, उसको मनाया था ये करने के लिए। चंडीला ने उसको बोला था कि अगर तुम बुकीज के अकॉर्डिंग अपना एक ओवर डालोगे, सिर्फ एक ओवर, तो उसके तुम्हें 60 लाख रुपए मिलेंगे। तो ये चीज़ें सामने आई और उसके बाद में चौहान मान भी गया था, उसने अपने एक ओवर में करीबन 13 रन दिए थे। लेकिन ये जब खबरें सामने थी ना, तो उस समय बीसीसीआई पूरी तरह से हिल चुकी थी, क्योंकि खुद बीसीसीआई के चेयरमैन एन श्रीनिवासन के दामाद गुरुनाथ मयप्पन का भी नाम इसमें सामने था। एक बहुत बड़ी टीम, एक बहुत बड़े कप्तान Mahendra Singh Dhoni की टीम CSK, उसके ऊपर उंगलियां उठने लगी थी। दिल्ली पुलिस लगातार इन खिलाड़ियों से अब बात कर रही थी, इनसे पूछताछ चल रही थी। लगभग बहुत सारे सबूत भी उसके पास में आ चुके थे इनके खिलाफ कि match fixing में इन्वॉल्व थे। वहीं पे मुंबई पुलिस के पास में मयप्पन और विंदु दारा सिंह थे, वो उनको एक साथ बिठा के पूछताछ कर रही थी। तो मुंबई पुलिस ने बताया बताया कि पूछताछ में ये निकला है सामने, जो चार्जशीट में बाकायदा लिखा हुआ था कि मयप्पन ने Chennai Super Kings के जो हेड कोच हुआ करते थे स्टीफन फ्लेमिंग, उनको एक बार बैटिंग ऑर्डर में बदलाव करने के लिए कही थी कहे थे, और ये बात उसने विंदु दारा सिंह को भी बताई थी। उसके बाद में विंदु ने आगे बुकीज को ये बात बताई और फिर इस मैच पे इलीगल बैटिंग की गई थी। तो ये सारे चीज़, ये आरोप लग रहे थे। इसी को देखते हुए यहाँ पे बीसीसीआई भी अब एक्टिव हुआ। बीसीसीआई ने उस समय, मुझे याद है, एक कमीशन बनाया। एक कमीशन इस तरह का बना था कि जिसमें ये बताया गया कि ये पूरा इस बीसीसीआई की तरफ से इस पूरे केस की जांच करेगी। अब बीसीसीआई के उस समय चेयरमैन खुद एन श्रीनिवासन थे, जो कि मयप्पन के ससुर थे।
मयप्पन इस केस में पूरी तरह से फंसता जा रहा था। तो ये बहुत क्रेडिबिलिटी पे एक तरह से सवाल था कि ये जो कमीशन बना ये जांच कैसे करेगा। और इसी के चलते बाद में जो बीसीसीआई का जो मिसमैनेजमेंट था वो भी देश के सामने आया। एक तरह से इस्तीफों की आ, जो दौर था इस्तीफों का वो शुरू हो चुका था। ये कमीशन बना, इसने अपना काम शुरू किया और इसको देखते ही संजय जगदाले जो उस समय सेक्रेटरी हुआ करते थे बीसीसीआई के, और अजय शिर्के जो ट्रेजरर थे बीसीसीआई में, इन दोनों ने इस्तीफा दे दिया। और ये कहते हुए इन्होंने इस्तीफा दिया था कि ये जो कमीशन बना है ये ठीक तरह से काम नहीं कर पा रहा है और बीसीसीआई जो है वो करप्शन से डील ही नहीं कर पा रही है भारत के अंदर, cricket से करप्शन को हटा ही नहीं सकते इस समय। इनडायरेक्टली ये पूरा जो टारगेट था वो श्रीनिवासन के ऊपर ही था, क्योंकि एक तरह से फेयरली जो इन्वेस्टिगेशन थी वो नहीं हो पा रही होगी यहाँ पे। इसी के चलते अगला इस्तीफा, तीसरा इस्तीफा आता है आईपीएल के चेयरमैन उस समय के राजीव शुक्ला का। उन्होंने बताया कि ये अच्छा समय इस समय इस चीज़ से अपने आप को खुद को अलग कर लेने का और यहाँ से ये चीज़ छोड़ने का, आईपीएल इस तरह का इस समय उस पर एक काला धब्बा लग चुका है। तो वहाँ से राजीव शुक्ला ने भी अपना रिज़ाइन किया। अब यहाँ दिल्ली पुलिस लगातार इनसे इन्वेस्टिगेशन कर रही थी इन खिलाड़ियों से, तो एक बहुत बड़ा नाम यहाँ से सामने आया और एक बहुत बड़ा खुलासा हुआ। ये नाम जो इन खिलाड़ियों द्वारा बताया गया था वो था राज कुंद्रा का, Rajasthan Royals के ओनर राज कुंद्रा। दिल्ली पुलिस को जैसे ही राज कुंद्रा का नाम सामने आया तो उसके बाद 6 जून को कुंद्रा को गिरफ्तार किया जाता है और उसके बाद कुंद्रा ने खुद से ये एक्सेप्ट भी कर लिया था कि हाँ वो इलीगल बैटिंग करते थे और अपनी ही टीम पर कर रहे थे। उन्होंने अपने एक बुकी के साथ, अपने एक बुकी, उनका जो एक दोस्त था, एक सट्टेबाज, उसके साथ में अपनी खुद की टीम पर तमाम बार बैटिंग की हुई थी। तो ये चीज़ जब सामने आई और कुंद्रा ने, राज कुंद्रा ने एक्सेप्ट भी किया तो रा, Rajasthan Royals ने उस समय उन्हें सस्पेंड भी कर दिया। इसी के बाद बीसीसीआई ने अपनी एक दूसरी कमेटी बनाई, जब ये लगातार इस्तीफों की जो झड़ी लगी थी उसके बाद में बीसीसीआई की ये जो कमेटी बनी ये सिर्फ दो लोगों की थी और ये खुद श्रीनिवासन ने बनवाई थी। ये कमेटी बनती है और दो दिन के अंदर ये कमेटी राज कुंद्रा को और मयप्पन को क्लीन चिट दे देती है बीसीसीआई की तरफ से कि नहीं, ये दोनों इसमें कहीं भी शामिल नहीं है। ये चीज़ जब हुई तो इसके बाद में 21 जून की बात है ये, 21 जून को बिहार की जो क्रिकेट एसोसिएशन है उसने बॉम्बे हाईकोर्ट में एक पीआईएल दाखिल कर दी थी। उसने कहा था, वहां पे आरोप लगाया था कि ये जो फर्जी कमेटी बनाई गई है ये पूरा फर्जी जांच की हुई है इसने, बिहार क्रिकेट एसोसिएशन ने इस तरह का पूरा एक आरोप लगाया एक पीआईएल में।
बॉम्बे हाई कोर्ट ने भी उसमें अपना 30 जून को आदेश सुनाया था, उसने भी कहा कि ये जो कमेटी है वो श्रीनिवासन द्वारा इलीगली बनाई गई थी। तो इस तरह का एक बहुत बड़ा मिसमैनेजमेंट बीसीसीआई का उस समय को देखने को मिल रहा था देश को। तमाम एक तरह से मीडिया सर्कस जिसे कहते हैं, उस तरह से एक क्रिकेट सर्कस चल रहा था, पूरा देश इसका गवाह बन रहा था। जब ये सब चीज़ें हुई तो पुलिस तो अपना काम कर ही रही थी, लेकिन ये केस अदालतों तक पहुंचा और उसके बाद में एक ऑथेंटिक कमेटी बनाई गई इस पूरे केस की जांच के लिए। ये कमेटी थी जस्टिस मुकुल मुदगल कमेटी। ये कमेटी जो थी इसमें retired justice Mukul Mudgal, additional solicitor general जो थे उस समय एल नागेश्वर राव, और एक सीनियर एडवोकेट और former umpire, cricket umpire Nilay Datta, ये शामिल थे इसमें। और इस कमेटी के अंदर सौरभ गांगुली को भी शामिल किया गया था। तो अब ये जब कमेटी बनती है, इसने अपनी 170 पेज की रिपोर्ट दी, उसमें उसने पूरी तरह से बताया कि मयप्पन जो था वो जो इंफॉर्मेशन थी मेन मैचेस की वो देता था आगे बैटिंग के लिए विंदु दारा सिंह को। मयप्पन का नाम जब मुदगल कमेटी के सामने आया था और उस पर इस तरह के आरोप उन्होंने लगाए हुए थे, तो वहाँ से CSK के जो कप्तान थे Mahendra Singh Dhoni, उन्हें भी मुदगल कमेटी ने एक बार पूछताछ के लिए बुलाया था। जब ये चीज़ खबर सामने आई मीडिया में, तो मीडिया में तमाम रोज़ की डिबेट्स चलने लगी कि क्या Mahendra Singh Dhoni भी इस पूरे केस में शामिल हैं, क्या फिक्सिंग में Dhoni का कुछ इन्वॉल्वमेंट है। तो इसमें पूरा देश ये चाहता था कि ऐसा ना हो, Dhoni का कभी नाम इस तरह की चीज़ में सामने ना आए। हर कोई इसको इस तरह ही देख रहा था कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तो लेकिन जब Dhoni को वहाँ पे बुलाया जाता है मुदगल कमेटी के सामने, उनसे पूछा जाता है कि क्या मयप्पन जो था वो टीम डिसीजंस में छेड़छाड़ करता था, इंटरफेयर करता था, तो वहाँ पे जो लोग मौजूद थे उनका कहना था कि Dhoni का एक सिंपल स्टेटमेंट था कि मयप्पन ना तो किसी टीम मीटिंग में शामिल होता था और ना ही वो किसी स्ट्रैटेजी सेशन में शामिल होता था। तो ये चीज़ वहाँ से सामने आती है। इस तरह से Dhoni का नाम इसमें सामने आया था। अब Dhoni का जब नाम सामने आया तो उसी समय एक फ़ोटो वायरल हुआ। ये फ़ोटो था Dhoni की जो वाइफ है साक्षी, उनका और विंदु दारा सिंह का। ये करीबन एक मैच की बात है, मुंबई इंडियंस और CSK का मैच था ये, Chennai Super Kings और मुंबई इंडियंस का, और मुंबई में ही ये मैच था। तो वो एक जो फोटो है वो उसमें जो साक्षी है वो विंदु दारा सिंह के साथ बैठी हुई है। तो इसके बाद में ये चीज़ तमाम सामने आई कि क्या Dhoni और विंदु दारा सिंह का भी कोई इस तरह का कनेक्शन है। तो ये चीज़ें बताई गई, लेकिन इसके बाद एक चैनल ने, एक न्यूज़ चैनल ने स्टिंग ऑपरेशन भी किया। ये ऑपरेशन, स्टिंग ऑपरेशन था Dhoni के जो मैनेजर हैं अरुण पांडे, तो अरुण पांडे का एक स्टिंग ऑपरेशन किया, उसमें भी लेकिन कुछ उस तरह की चीज़ें सामने निकल कर नहीं आई और ये सभी को पता था कि Dhoni का इससे कोई भी नाता है नहीं। तो मुदगल कमेटी ने एक नॉर्मल सिर्फ पूछताछ के लिए Dhoni को वहाँ पे बुलाया हुआ था, लेकिन मीडिया में इस तरह से उसको दिखाया गया था कि क्या Dhoni भी इसमें बुरी तरह से फंस सकते हैं। तो खैर ये सब चीज़ें चलती हैं। इसके बाद में मई से सितंबर तक करीबन ये चार महीने जो बीते थे, इनमें आप ये देखिए कि दिल्ली मुंबई दोनों की पुलिस इस पर काम कर रही है। तीन खिलाड़ी इसमें अपना इन चार महीनों में अपना करियर बर्बाद कर चुके थे। तमाम सटोरिये पुलिस की गिरफ्त में थे, वो गिरफ्तार हो चुके। और कई बड़े नाम, विंदु दारा सिंह, गुरुनाथ मयप्पन, राज कुंद्रा, ये सब बुरी तरह से इसमें फंस चुके थे। और यही नहीं, यहीं तक नहीं, मतलब दो बड़ी टीमें, दो IPL की बड़ी टीमें, Rajasthan Royals, Chennai Super Kings, ये अपनी जो इमेज थी इनकी, इस पे बहुत बड़ा दाग लगवा चुके थे। इसी के साथ तेरह सितंबर 2013 को Sreesanth और अंकित चौहान पर बीसीसीआई ने लाइफ बैन लगा दिया। 28 मार्च आया अगले साल 2014 में, 28 मार्च 2014 को जो श्रीनिवासन था, एन श्रीनिवासन, उसे बीसीसीआई ने आदेश दिया कि उसके पद से उसको हटाया जाता है। बीसीसीआई का चेयरमैन के पद से एन श्रीनिवासन को हटाया गया। और इसी साल 2014 में मुदगल कमेटी ने भी अपनी जो पूरी फाइनल रिपोर्ट थी वो सुप्रीम कोर्ट में पेश की। इस पूरी जो रिपोर्ट थी इसमें उसने तमाम सारे अपनी 170 पेज की रिपोर्ट थी मुदगल कमेटी की, वो भी पेश की सुप्रीम कोर्ट में। एन श्रीनिवासन ने बाद में बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट भी की अपनी जो पोजीशन थी बीसीसीआई में वो वापस लेने के लिए। सुप्रीम कोर्ट के पास भी उसने अपनी अर्जी लगाई, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया 2015 में, करीबन 22 जनवरी की बात है, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि एन श्रीनिवासन को अब कभी भी बीसीसीआई में किसी भी पद पर ना वो कंटेस्ट कर सकता है, ना उसको वहाँ पे आप रख सकते हैं। उसको पूरी तरह से बीसीसीआई से बंद कर दिया गया एन श्रीनिवासन को। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे तीन मेंबर्स की कमेटी भी बनाई थी। ये कमेटी जो इसको हेड कर रहे थे वो थे former chief justice of India R M Lodha. ये कमेटी इसलिए बनी थी कि अब ये फाइनली ये तय कर पाए कि जो CSK है गुरुनाथ मयप्पन की और Rajasthan Royals है राज कुंद्रा की, इन दोनों टीम्स के लिए क्या सज़ा तय करनी है। तो अब ये सज़ा तय करनी थी इस कमेटी को, आर एम लोधा की जो कमेटी थी। तो अब ये कमेटी जुलाई 2015 में ये सज़ा तय करती है और इसी की सज़ा ये थी कि CSK और Rajasthan Royals ये दो साल के लिए सस्पेंड की जाती हैं आईपीएल से। आर एम लोधा कमेटी ने इन दोनों टीम्स को दो साल के लिए सस्पेंड कर दिया और इसी के साथ मयप्पन पे और राज कुंद्रा पे लाइफ टाइम बैन लगा दिया गया। ये किसी भी आईपीएल या बीसीसीआई किसी भी गतिविधि में अब शामिल नहीं हो सकते थे। इसी महीने जुलाई में ही 2015 में दिल्ली की पटियाला हाउस कोर्ट ने ये जो तीनों खिलाड़ी थे इनके खिलाफ कोई भी इस तरह का ठोस सबूत क्योंकि नहीं मिला था जो इन पर चार्ज लगाया गया था मकोका का, तो मकोका का जो चार्ज लगा था उसके तहत इनके ऊपर कोई भी इस तरह के बड़े एविडेंस नहीं मिल पाए थे। तो इन्हें तमाम ये अपना उस टाइम तक करीबन दो हज़ार ये जो तेरह से ये 2015 आ चुका था, ये अपना बैन भी इनके ऊपर लग चुका था, इनका करियर बर्बाद हो चुका था। तो लेकिन इनको अब यहाँ पे खारिज किए जाते हैं इनके ऊपर के ये सारे आरोप और इन्हें रिहा किया जाता है। बताते हैं जब कोर्ट में ये पूरा ऑर्डर सुनाया पटियाला हाउस कोर्ट ने, तो वहाँ Sreesanth बुरी तरह से रोने लगा और जो दो प्लेयर्स थे वो एक दूसरे के गले मिल रहे थे। लेकिन इन लोगों का करियर एक तरह से बर्बाद हो ही हो ही चुका था, सारे आरोप इनके ऊपर से हट गए। लोगों ने देश में ये वो समय था जब पहली बार spot fixing का शब्द सुना था। इस केस ने पूरी बीसीसीआई की का, काया पलट दी थी। मतलब उसके बाद में बीसीसीआई में जो इतना मिसमैनेजमेंट था इसको चेंज किया गया, बड़े कई आदेश निकाले गए, बीसीसीआई का एक प्रॉपर पूरा खुद का कॉन्स्टिट्यूशन निकाला गया, सुप्रीम कोर्ट का उसमें प्रॉपर पूरा दखल होता था। ये बताया गया कि कोई भी जो ऑफिशियल्स होंगे बीसीसीआई के वो मिनिस्टर या गवर्नमेंट पोजीशन के लोग नहीं होंगे। उसके बाद जो इंटरनल डिस्प्यूट्स हैं उनके लिए फॉर्मर हाई कोर्ट के जो जस्टिस होंगे, जो जज होंगे, वो उसको हैंडल करेंगे। जो ओवरऑल मामले होंगे डिस्प्यूट्स के, इश्यूज़ के, वो फॉर्मर जो सुप्रीम कोर्ट के जज होंगे वो लोग उसको देखेंगे। तो ये सारी तमाम चीज़ें की गई, लेकिन इन इस पूरे केस में भारतीय cricket फैंस के जो हौसले थे वो बहुत ज़्यादा टूटे थे। उनके सामने ये केस इस तरह से था, उनके लिए एक बहुत बड़ा झटका था ये केस, और उनका जो इंटरेस्ट था, जो क्रेडिबिलिटी थी IPL की, वो पूरी तरह से ख़त्म हो गई थी। इस बात का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि उस सीज़न का, ये जो 2013 का सीज़न था IPL का, उसकी जो व्यूअरशिप थी वो 14% तक ख़त्म हो चुकी थी, 14% कम हो गई थी पूरी तरह से। लोग भरोसा नहीं कर पा रहे थे कि अब ये जो cricket है भारत का, ये सही है भी या नहीं, ये फेयर खेला भी जाता है या नहीं। और इसी के साथ में कई सारा ये भी सामने आया कि किस तरह का एक बहुत अनमैनेज्ड और खोखला सिस्टम है भारत में जो IPL चलता है, Indian Premier League, इसका। आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि क्या आज के दौर में जो IPL है, जो आज जो IPL चल रहा है, ये फिक्सिंग से, इलीगल बेटिंग से कितनी हद तक ये इससे निजात पा चुका है, ये क्या इससे अब पूरी तरह से फ्री है? क्या आज के दौर में जो फिक्सिंग है और मैच का जो इलीगल बैटिंग होती है वो नहीं होती है? तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर बताइएगा। अगले वीडियो हम आपके लिए लेके आते ही रहेंगे, अगले टॉपिक्स भी अपने बताइएगा हमें। इसी के साथ दीजिए इजाज़त, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
StudyIQ IAS अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।